नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम कर रहे हैं class 2 NCERT English का chapter 2। This is chapter 2 of unit 1 and its title is Haldi's Adventure. Okay, Haldi's Adventure. ठीक है, आप फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसके बारे में थोड़ा सा सुन लेते हैं, समझ लेते हैं। तो हाल्दी, हाल्दी एक छोटी सी गर्ल है, जस्ट लाइक यू। ये देखिए, ठीक है, इसने क्या एडवेंचर किया, क्या साहसिक काम किया, वो हम इस स्टोरी में पढ़ेंगे। ठीक है, let's start. One morning as Haldi walk to school she met a giraffe. One morning, एक सुबह, एज हाल्दी वॉक्ड, हाल्दी वॉक कर रही थी, जा रही थी, चल रही थी, टू स्कूल, स्कूल के लिए, स्कूल पहुँचने के लिए। शी मेट अ जिराफ, वो किससे मिली? एक जिराफ से मिली। The giraffe wore big glasses and held a book in his hand. ठीक है, तो जो जिराफ था उसने क्या किया था, एक बिग ग्लासेस पहना हुआ था और उसके हैंड में एक बुक थी, जस्ट सी इन पिक्चर। ठीक है, he smiled and said good morning Haldi. Giraffe ने क्या किया, जिराफ ने स्माइल किया और सैड, उसने कहा गुड मॉर्निंग हाल्दी। हाल्दी को कहा good morning. Haldi looked up at him, Haldi ने उसे देखा, ठीक है, बहुत ध्यान से देखा। I am sorry to stare, और फिर उसने कहा कि तुम्हें घूरने के लिए सॉरी, स्टेयर होता है घूमना, ठीक है, आई एम सॉरी, मुझे खेद है, मुझे दुख है कि मुझे तुम्हें घूमना पड़ रहा है। ठीक है, she said but I never, but I have never met a giraffe like you, लेकिन मैं ऐसे जिराफ से जो कि तुम्हारे जैसा है कभी नहीं मिली हूँ। ठीक है, जो ग्लासेस पहनता है, बुक पढ़ता है, ऐसे जिराफ से मैं कभी नहीं मिली हूँ। ठीक है, तो इसलिए मैं सॉरी कर रही हूँ कि मुझे तुम्हें घूरना पड़ रहा है। माय नेम इज़ स्माइली, तो जिराफ ने क्या कहा, सेड द जिराफ, जिराफ ने क्या कहा, my name is Smiley. Okay, जैसे आपको अपना नाम बताना है तो आप कैसे बताओगे, माय नेम इज़ नायरा। तो इसी तरीके से ये जिराफ अपना नाम बता रहा है, माय नेम इज़ स्माइली, यानी मेरा नाम स्माइली है। Whenever you see me you will smile. Smiley का क्या मतलब हुआ कि जब भी आप मुझे देखोगे, वेन एवर जब कभी भी आप मुझे देखोगे, यू विल स्माइल, आप स्माइल करोगे, आप खुश हो जाओगे। Haldi was surprised and happy too. Haldi को बहुत आश्चर्य हुआ, सरप्राइज हुआ, एंड हैप्पी टू, और वो बहुत खुश भी थी। ओके, Then she remembered that she would be late for school. फिर उसे याद आया, she remembered, remembered मतलब रिमेंबर होता है याद आना, याद करना, ठीक है। और तब उसे याद आया that she would be late for school, कि वो स्कूल के लिए लेट हो रही है, उसको टाइम नहीं है ज़्यादा, उसे स्कूल पहुंचना है। So she said to the giraffe, इसलिए उसने जिराफ को कहा, क्या कहा, I would love to talk to you but I must rush to school और I will be late. मुझे तुमसे बात करना अच्छा लग रहा है, ठीक है, और अच्छा लगेगा। I would love to talk to you, मुझे तुमसे बात करना अच्छा लगेगा, but I must rush to school, लेकिन मुझे दौड़ना पड़ेगा, रश दौड़ना पड़ेगा, कहाँ, स्कूल के लिए दौड़ना पड़ेगा, और I will be late, नहीं तो मैं लेट हो जाऊंगी। The giraffe said not if you ride on my back, यानी कि अगर तुम मेरी बैक पर बैठ जाती हो, तुम मेरी पीठ पर बैठ जाती हो तो तुम लेट नहीं होगी। If you climb on my back, ठीक है, इसलिए तुम क्या करो, मेरी पीठ पर बैठ जाओ। If you climb, अगर तुम बैठ जाती हो मेरी पीठ पर, I will run so fast that you will feel you are flying to school, ठीक है, जब मैं इतनी तेज़ दौड़ूंगा तो तुम्हें लगेगा कि तुम स्कूल के लिए उड़ रही हो, यानी कि तुम चल के नहीं जा रही हो, तुम उड़ के स्कूल जा रही हो। Do you go to school every day, ठीक है, तो क्या तुम रोज़ स्कूल जाती हो, ठीक है। जिराफ ने पूछा कि क्या तुम रोज़ स्कूल जाती हो। Yes said Haldi, I go to school on Monday, Tuesday, Wednesdays, Thursdays and Fridays. It means मैं रोज़ स्कूल जाती हूँ। कब कब जाती हूँ? मंडे को, ट्यूसडे को, वेडनेसडे को, थर्सडे को एंड फ्राइडे को। कितने दिन हो गए वीक के? फाइव डेज हो गए। फाइव डे को वो स्कूल जाती है। And what she does on six day? On Saturday I play game at school, यानी कि वो सैटरडे को भी स्कूल जाती है, लेकिन क्या करने जाती है? गेम्स खेलने जाती है। तो इस तरीके से Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday, week के सिक्स डेज वो स्कूल जाती है और संडे सबका हॉलीडे होता है, ये तो सबको पता है, ठीक है। तो वो क्या कह रही है कि मैं Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday को स्कूल जाती हूँ एंड सैटरडे को मैं स्कूल जाती हूँ गेम्स खेलने के लिए। Then what do you do in school, तुम स्कूल में क्या करती हो? आस्ड द जिराफ, जिराफ ने कहा I learn about the stars, the trees, the birds and the animals, ठीक है। जिराफ ने पूछा कि तुम स्कूल जाकर करती क्या हो, तो उसने कहा I learn, मैं पढ़ाई करती हूँ, मैं सीखती हूँ। क्या सीखती हूँ? अबाउट द स्टार्स के बारे में, ट्रीज़ के बारे में, बर्ड्स के बारे में और एनिमल्स के बारे में, ठीक है। आप भी स्कूल जाते हो तो क्या क्या करते हो, नई नई चीज़ें सीखते हो ना, उसी तरीके से उसने बताया कि मैं स्कूल जाकर क्या क्या सीखती हूँ। That is good said the giraffe, giraffe ने कहा ये तो अच्छी बात है। I love books to, मुझे भी बुक्स पढ़ना अच्छा लगता है।
They are lots of fun, उनमें बहुत सारा फन होता है, बहुत मज़ा आता है उनको पढ़ने में। Now jump on my back, अब तुम मेरी पीठ पर जंप करो यानी कि बैठ जाओ। I will take you to school, मैं तुम्हें तुम्हारे स्कूल ले चलूँगा। Haldi then jumped on the giraffe's back and found that she could see so many things from the top. अब आप जानते हो ना कि जिराफ की हाइट कितनी ज़्यादा होती है, वर्ल्ड का सबसे टॉलेस्ट एनिमल है जिराफ। अब वो जिराफ की बैक पे बैठी हुई है, पीठ पर बैठी हुई है, तो उसने क्या पाया कि शी कुड सी, वो देख सकती थी बहुत सारी चीज़ें क्योंकि वो तो टॉप पे बैठी हुई थी। And before she knew it's it she had reached the school playground. And before she knew it, जैसे ही उसने जाना कि she had reached the school playground, वो स्कूल के प्लेग्राउंड तक पहुंच चुकी है। She climbed down, वो नीचे उतर गई। When she turned back to thank the giraffe, ठीक है, जब वो मुड़ी, टर्न बैक वापस से मुड़ी, टू थैंक, थैंक करने के लिए जिराफ को, she found that he had gone away, उसने देखा कि जिराफ तो चला गया था। Okay, then oh Haldi thought what a wonderful adventure adventure I have had. ठीक है, हाल्दी ने सोचा कि मैंने कितना शानदार, कितना सुंदर, कितना मज़ेदार एडवेंचर आज किया है। उसे कितना अलग किस्म का जिराफ मिला था आज। ठीक है, थोड़े से क्वेश्चन है जो हम कर लें इसमें से। वेयर वॉज हाल्दी गोइंग, तो हाल्दी कहाँ जा रही थी? Haldi was going to school. Why did Haldi stare at the giraffe? Haldi को स्टेयर क्यों करना पड़ रहा था जिराफ के लिए? Because giraffe was so different with, with big glasses and a book. How did she reach school? वो स्कूल कैसे पहुंची? By climbing up on the back of giraffe. ठीक है, how do you go to school? आप स्कूल कैसे जाते हो? जैसे भी जाते हो, ऑटो, बस, ऑन फुट, आपको बताना है। What do you wear to school? आप स्कूल जाते हो तो क्या पहनते हो? Obviously school uniform. Have you ever seen anything strange on your way to school? Talk about it. क्या तुमने भी कभी इस तरीके से कोई स्ट्रेंज चीज़ देखी है अपने स्कूल के रास्ते पे? अगर देखी है तो उसके बारे में बताओ। ठीक है, तो बच्चों ये चैप्टर यहाँ का कंप्लीट होता है। मुझे उम्मीद है ये चैप्टर आपको समझ में आया होगा। अगर समझ आया हो, पसंद आया हो तो प्लीज़ शेयर करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। आ, हम मिलेंगे फिर एक नए चैप्टर के साथ एक नई वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।